हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? होप आप अच्छे होंगे। तो लास्ट वीडियो के अंदर आपने देखा कि हमने किस तरह से जो है एडवांस आउटपुट के अंदर जो है पॉलीगॉन टूल्स को यूज़ किया और स्लाइसें यूज़ की। तो आज का वीडियो भी कुछ ऐसा ही होने वाला है कि जो है हम लोग जो है एडवांस आउटपुट के अंदर देखेंगे कि हम लोग और किस तरीके से जो है स्लाइसों को अरेंज कर सकते हैं, बना सकते हैं। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो जो इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करें। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो मैं आ गया हूँ यहाँ पर Resolume की जो है स्क्रीन के ऊपर। तो यहाँ पर जो है मैं जाता हूँ सबसे पहले आउटपुट के अंदर, एडवांस आउटपुट में। यहाँ मैं जो है इसको ले लेता हूँ न्यू। तो बात करेंगे कि लास्ट टाइम जो हमने पॉलीगॉन टूल्स लिया था तो उसमें कैसे कैसे क्या कर सकते हैं। तो पॉलीगॉन टूल्स क्या होता है कि हम लोग जो उसमें कस्टम तरीके से जो है स्लाइस को अरेंज कर सकते हैं, इनपुट सिलेक्शंस कर सकते हैं कि किस टाइप से जो है हमने जो है उसका कुछ डायग्राम बनाना है या किस टाइप से हमने उसको शेप्स देनी है। बेसिकली शेप्स के लिए ही होता है। तो यहाँ से अगर मान लीजिए मैं कस्टम तरीके से भी कोई शेप बनाना चाहूँ तो मैं जो है कुछ इस तरीके से बना सकता हूँ। यहाँ पर कुछ इस टाइप की बना सकता हूँ, लेकिन ये मैंने रफली तरीके से बनाया है। लेकिन अब मैं चाहूँ तो इसको जो है स्नैपिंग कर सकता हूँ प्रॉपर तरीके से इस टाइप से, ठीक है। अकॉर्डिंग टू जो है मेरी जो स्लाइस है या जो मेरा पैनल्स लगे हुए हैं या मेरा प्रोजेक्शन मैपिंग कर रहा हूँ तो उसके अकॉर्डिंग जो है मैं इसकी सेटिंग प्रॉपर तरीके से कर सकता हूँ यहाँ पर, ठीक है, आप देख सकते हैं। तो पॉलीगॉन टूल्स से हम लोग कस्टम तरीके से जो है अपनी जो है स्लाइस को क्रिएट कर सकते हैं। जैसे हमने इनपुट के अंदर किया वैसे ही हम लोग इसके अंदर जो है आउटपुट के अंदर भी इसको क्रिएट कर पाएंगे, ठीक है। जैसे जो हमने इनपुट के अंदर जो भी शेप्स में बनाया है हमारा जो है आउटपुट के अंदर वो क्रिएट हो जाएगा, वो शेप हो जाएगा। तो इसका सबसे बड़ा बेनिफिट ये होता है कि हमें आउटलाइन जो है क्रिएट करनी पड़ती है, तो हमें किसी प्लगइन्स की जरूरत नहीं पड़ती। जैसे कोई स्लाइस को हम लोग मर्ज करते हैं या तो उसकी चीज़ के भी हमें जरूरत नहीं पड़ती। इसका मैं एक और एग्जाम्पल आपको देता हूँ। यहाँ से हम लोग न्यू कर लेते हैं। तो मान लीजिए यहाँ पर स्लाइसें बनाता है हम लोग, कुछ स्लाइस बनाई है, जैसे एक स्लाइस you बनाई, मैं इसको डुप्लीकेट करके एक स्लाइस और बना लेता हूँ और डुप्लीकेट करके जो है यहाँ से मैं एक स्लाइस और बना लेता हूँ, क्रिएट कर लेता हूँ, ठीक है। इसको थोड़ा छोटा कर लेते हैं, ओके लाइक this, ठीक है। और इसको भी थोड़ा सा इस टाइप से, ओके चलिए, ठीक है। तो मेरे सामने कुछ तीन स्लाइसें इस टाइप से बन चुकी है, ओके। तो अगर मैं इनके ऊपर जो है सॉरी मैंने इनको जो है गलत कर दिया, इनपुट मैच कर देते हैं और इनपुट मैच। तो मैंने ये तीन स्लाइसें इनको बना दिया है, इनको ऑल एरिया करते हैं, ठीक है। तो अब ये तीन स्लाइसें यहाँ पर बन चुकी है। तो इन तीन स्लाइसों को अगर मैं यहाँ पर पॉलीगॉन टूल्स यूज करता हूँ। तो मैं सिंपली यहाँ से जाता हूँ, सिंपल मैं मतलब रफली तरीके से कर रहा हूँ और आप भी इसी तरीके से कर सकते हैं। वो बाद में हम लोग इसकी सेटिंग कर लेंगे प्रॉपर तरीके से, ठीक है। और ऐसा जैसा, और अगर मैं ये तीनों स्लाइसें ही बनाकर रखता तो हर स्लाइस के ऊपर अपनी आउटलाइन अलग अलग होती, ये आपको भी पता है, ठीक है, आप कर चुके हो। लेकिन अब मैं इसको करता हूँ थोड़ा सा जूम। अब जूम करके जो है इसकी हम लोग जो है यहाँ से स्नैपिंग कर सकते हैं। तो ये स्नैपिंग टूल होता है, यहाँ से इसको ऑन कर लें और इसको बिल्कुल जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो ये अपने आप जो है पॉइंट पे चला जाता है, ये देखिए, ठीक है। तो जैसे ये एक चुंबक की तरह है, अपने एक पॉइंट पे चला जाता है, खींच लेता है उसको। वैसे ही यहाँ पर भी ऐसा ही होता है। तो अगर मैं ये यहाँ पर प्रॉपर तरीके से जो है स्लाइस के अकॉर्डिंग जो है रख लेता हूँ यहाँ पर, लाइक this, इस टाइप से, और इसको भी and this one, this one और this one. और चलिए ये जो है मेरा प्रॉपर तरीके से स्नैपिंग हो चुकी है। ओके, ठीक है, आप देखेंगे इनपुट एंड आउटपुट के अंदर दोनों स्नैपिंग हो चुकी है। अब मैं क्या करता हूँ, स्लाइसों को डिलीट कर सकता हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है, इन स्लाइसों की मेरे को कोई ज़रूरत नहीं है, इनपुट के अंदर भी एंड आउटपुट के अंदर भी। अगर मैं आउटपुट की बात करूँ तो आउटपुट के अंदर मेरी जो है स्नैपिंग कुछ इस टाइप से हो चुकी है, ठीक है। तो अब मैं क्या करता हूँ, इसको जो है सेव कर लेते हैं और जाकर जाते हैं यहाँ पर हम लोग चेजर के अंदर। चेजर के अंदर बात करूंगा, यहाँ से मैं न्यू लेता हूँ तो ये देखेंगे एक ही स्लाइस मेरी बनी हुई है, ठीक है। इस टाइप से मैं एक ही स्लाइस बनी है। ओके, तो चलिए अब बात करेंगे, यहाँ से मैं जो इफेक्ट में जाता हूँ, यहाँ से मैं लेता हूँ OUT outline. Outline जैसे ही मैं आउटलाइन देता हूँ तो वो देख सकते हो कि आपने जैसे हम लोग जो स्लाइस को मर्ज करते हैं, सेम टू सेम हमारे पास वो इफेक्ट आ चुका है कि जैसे स्लाइसें हमारी मर्ज हो चुकी है। तो इसका एक एडवांटेज ये भी है कि हम लोग जो है स्नैपिंग टूल से जो हम लोग पॉलीगॉन टूल से जो है इस टाइप से जो है हम लोग अपनी को स्लाइसों को मर्ज कर सकते हैं और अपने मन पसंदीदा जो भी हम लोग जो है डिजाइन क्रिएट करना चाहें उस टाइप का हम लोग जो है डिजाइन क्रिएट कर सकते हैं। इसमें कोई मतलब इशू हमें नहीं आने वाला है। तो चलिए इसको थोड़ा सा और आगे सबमिट करते हैं। चलिए ये हो गया आपका, ठीक है। इसके बाद में बात करेंगे, आपको होप आपको जो है पॉलीगॉन टूल्स के बारे में समझ में आ गया होगा प्रॉपर तरीके से। अब चलिए न्यू पे जाते हैं। अब न्यू पे जाने के बाद में जो है यहाँ से मैं इसको बंद कर देता हूँ भाई, इसी को, अदरवाइज ये दिखाता रहेगा। चलिए न्यू पे चलते हैं। न्यू पे जाने के बाद में जो है अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर कुछ स्लाइसें बनाता हूँ। जैसे यही स्लाइस को मैं छोटा करके आपको थोड़ा समझाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ से ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है कि हम लोग एडिट पॉइंट्स भी यूज कर सकते हैं। एडिट पॉइंट जैसे ही यूज करते हैं तो हमारे पास काफ़ी ऑप्शंस आ जाती है। जैसे ये स्लाइस है, हम लोग स्टेट बनाते हैं, तो अब मेरे पास अगर मान लीजिए एडिट पॉइंट पे मैं क्लिक करता हूँ और आउटपुट के अंदर स्लाइस बना रहा हूँ, इनपुट तो मेरा जो है, या अगर मैं इनपुट सेलेक्ट कर सकता हूँ कि मुझे इनपुट यहाँ पर क्या चाहिए, ठीक है, वो आपको पता ही है ऑलरेडी और वीडियो में देख सकते हो। तो यहाँ से जो है एक सिंगल सिंगल जो है पैनल्स को आप यूज कर सकते हैं, मतलब आप सिंगल पॉइंट्स को जो है इस टाइप से जो है रिमूव कर सकते हैं, या आप ये लुक लाइक वही स्नैपिंग वाला काम ही हो गया जैसे पॉलीगॉन टूल्स होता है वैसे ही है, लेकिन ध्यान है आपका लीनियर होना चाहिए। और इसके अलावा अगर मान लीजिए मैं इसको कंट्रोल जेड करता हूँ और यहाँ पर आपको एक्स एंड वाई की जो है वैल्यूज मिलती है। अगर आप एक्स वाई की वैल्यू को बढ़ाते हैं, देखिए एक पॉइंट और ऐड हो गया, वाई को बढ़ाते हैं तो यहाँ पर और पॉइंट ऐड हो गया, अगर मैं वाई की बढ़ाता हूँ तो यहाँ पर भी एक पॉइंट और ऐड हो जाता है। तो आप अपने जो है अनलिमिटेड जो है अपने पॉइंट्स जो है ऐड कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए आपको इसको कुछ ऐसा करना है तो आप इसके साथ मिला दीजिए, और इसको कुछ ऐसा करना है तो यहाँ पर ऐसे मिला दीजिए, ठीक है। और इसको आपको कुछ ऐसा करना है तो यहाँ पर ऐसे मिला दीजिए, और इसको यहाँ कुछ करना है तो आप यहाँ पर इसको मिला सकते हैं। सेम आप यहाँ पर भी ऐसा कर सकते हैं, यहाँ पर भी ऐसा कर सकते हैं। तो कुछ इस टाइप का अगर आपको इफेक्ट चाहिए, ऐसा डिजाइन चाहिए, तो आप इसको यहाँ पर भी ये क्रिएट कर पाएंगे, ठीक है। तो आप कुछ इस टाइप का डिजाइन यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं प्रॉपर तरीके से, ठीक है। तो आप ये देख सकते हैं कि आपके जो है स्लाइस को इस टाइप की जो है शेप मिल चुकी है। ओके, तो ये चीजें आप जो है सिंपल तरीके से जो है कर सकते हैं। अगर आप इसके अंदर कोई विजुअल्स वगैरह प्ले करना चाहें तो वो भी आप इसी जो है शेप्स के अंदर जो है प्ले कर पाएंगे प्रॉपर तरीके से, ठीक है। तो चलिए ये आपका हो गया। अब इसके अलावा एक चीज और है। अब जैसे मान लीजिए आपने यही शेप में मान लीजिए ये बना लिया, ओके। अब बनाने के बाद में क्या होता है कि हमें इसकी आउटलाइन चाहिए, या मैं इसको जो है आफ्टर इफेक्ट के अंदर कुछ ऐसा करना चाहता हूँ, ठीक है, तब भी आप इसके अंदर इसको कर पाएंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक चीज और बताता हूँ कि ये जैसे ही आप इसको सेलेक्ट करते हैं, एडिट पॉइंट में जाते हैं, ये पॉइंट के बाद में जो है थोड़ा सा मैं आपको एक चीज और समझाता हूँ। यहाँ बेजर पॉइंट भी है आपका, जो मोड है इसका बेजर मोड भी है। तो बेजर मोड के अंदर क्या होता है, बेजर मोड के अंदर ये होता है कि बेजर मोड के अंदर आप जो है इसको कर्व कर सकते हो। जैसे बेजर मोड के अंदर किया तो आप यहाँ देख सकते हो, इसको कर्व बना सकते हो आप प्रॉपर तरीके से। जैसे मैंने यहाँ पर इसको बनाया इस टाइप से, लेकिन आप इसको थोड़ा कर्व कर सकते हो। जैसे इस पॉइंट को लिया, इस पॉइंट को आप कर्व कर दो, ठीक है, कुछ इस टाइप का बना दो। और अगर मैं इस पॉइंट की बात करूं, इस पॉइंट को उठाया, इस पॉइंट को भी आप ऐसा कुछ कर्व बना दो, ठीक है। तो ये देखिए कुछ अलग से जो है आपका डिजाइन क्रिएट हो जाएगा। इस टाइप का जो कुछ डिजाइन अगर आप क्रिएट करना चाहो तो आप इस टाइप का कुछ डिजाइन यहाँ पर क्रिएट कर सकते हो खुद ही अपने तरीके से, ठीक है। तो आप जो है ये देखिए, तो अगर मैं इस पॉइंट को भी एडिट का अगर को छोड़ना चाहूँ तो ये देखिए थोड़ा सा ये कर्व में आ सकता है। तो आप इस टाइप को कर्व में बना सकते हैं। इसको थोड़ा सा और डिटेल में समझाते हैं। जैसे आपने कोई स्लाइस लिया है, ये स्लाइस को लिया इस टाइप से, लाइक this. Edit point पे चले जाते हैं। अब मैं यहाँ लीनियर की जगह बेजर पाथ कर लेता हूँ। देखिए जैसे बेजर पाथ लीनियर में हमने किए थे, जो पॉइंट्स हमारे ऐड हो जाते हैं, तो वैसे लीनियर के अंदर भी हमारे बेजर में भी आपके जो है वो पॉइंट्स ऐड हो जाएंगे। यहाँ से प्लस करेंगे, देखिए दो पॉइंट्स ऐड हो गए। यहाँ से मैं करूंगा तो इस साइड में पॉइंट्स ऐड हो गए। अब इनको जो है आप अपने तरीके से कर्व कर सकते हैं। आप चाहते हैं कि मैं कुछ ऐसा कर्व रखूं तो आप यहाँ से इसको जो है कर्व कर पाएंगे। यहाँ से रखें, उठाएं और इसको जो है अपने तरीके से जो है कर्व कर पाएंगे। सेम यहाँ पर भी आप लेफ्ट और राइट के अंदर भी इसको कर्व कर पाएंगे। अगर सिंपल पॉइंट पे चले जाएंगे तो कुछ आपका जो है इस टाइप का जो है कर्व हो जाएगा पॉइंट्स। तो आप अनलिमिटेड जो है जितने मर्जी पॉइंट करना चाहें उसके ऊपर आप इसको कर सकते हैं, ठीक है। तो उसी ही शेप पे आपका जो है विजुअल्स भी यहाँ पर प्ले होंगे, ये आप देख सकते हैं। आप आगे की बात करते हैं। यहाँ से मैं न्यू एक बार और कर लेता हूँ। यहाँ पर मैं एक चीज और यहाँ बता दूं आपको, यहाँ पर पॉलीगॉन हमने कर लिया, स्लाइसें हमने कर ली, आउटपुट मास्क बात करते हैं। तो आउटपुट मास्क क्या है? ये आउटपुट के अंदर जो है, जैसे ही मैं यहाँ पर जाता हूँ आउटपुट मास्क क्रिएट कर सकता हूँ। इसके लिए जैसे मान लीजिए मैं हार्ट चाह रहा हूँ तो मैं हार्ट की शेप के अंदर जो है आउटपुट मास्क क्रिएट कर सकता हूँ। अब देखिए मेरे विजुअल्स जो है वो हार्ट के अंदर ही प्ले होंगे। इसके अलावा आप ट्रायंगल यूज कर सकते हो, हेक्सागोन वो यूज कर सकते हो, एंड इसके अलावा जो है आप अपना यहाँ पर कस्टम तरीके से भी क्रिएट कर पाते होगे। तो जैसे मान लो अभी मैं हार्ट की बात करता हूँ, तो यदि मान लीजिए हार्ट का हमारे पास ये है, ठीक है, तो ये हम लोग इस टाइप से मास्क इसको यूज कर पाएंगे। अब एक काम और करते हैं, इस मास्क को मान लीजिए मुझे अच्छे तरीके से एनिमेट करना है, मतलब कोई भी स्लाइस है, जरूरी नहीं एक ही की बात करता हूँ मैं, कितनी भी स्लाइस है आप यहाँ पर बनाओ। तो मान लीजिए आपने इसको जो क्या है, आप इसको SVG file save कर दें, ठीक है। तो SVG file save करेंगे मान लीजिए डेस्कटॉप पे। डेस्कटॉप पे अगर मान लीजिए मैं यहाँ पे एक न्यू फोल्डर क्रिएट कर लेता हूँ, यहाँ से मैं एक जो है न्यू फोल्डर बना लेता हूँ, फोल्डर नंबर 2, इसको सिलेक्ट किया और इसके अंदर मैंने जो है आपकी ये जो हार्ट की शेप्स है इसको मैंने सेव कर लिया। अब इसको लेकर जाना है हमने आफ्टर इफेक्ट के अंदर। आफ्टर इफेक्ट के अंदर दो ऑप्शन है, या तो आप क्या कर सकते हो, एक ऑप्शन आपके पास ये है कि आप जो है थर्ड पार्टी प्लगइन्स वगैरह यूज करेंगे, वो कॉस्टली है, पेड है या जो भी XYZ, ठीक है, तो उसके बारे में बात नहीं करेंगे। दूसरा ऑप्शन आपके पास आता है फ्री वाला, तो जो फ्री में कैसे कर सकते हैं, अब जो आपकी फाइल है SVG, तो ये तो आपकी डायरेक्ट उसके अंदर नहीं हो सकती, ठीक है। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, इसके लिए करना पड़ेगा, जैसे मान लो मुझे यूज करना पड़ेगा जो है इलस्ट्रेटर। तो मैं क्या करता हूँ, जो सिंपली जो मैंने फाइल जो बनाई थी या कॉपी की थी वो यहाँ ड्रैग कर लेता हूँ, तो देखता हूँ कि मेरे पास ये जो हार्ट की शेप में जो है फाइल यहाँ पर आ जाती है।
आप यहाँ पर देखेंगे इसको और इसकी जो लेयर्स को ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपके पास एक स्लाइस भी आया हुआ है और स्लाइस को आप चाहें तो यहाँ से क्लिक करें और यहाँ से डिलीट कर दें। ओके, तो उसके बाद में आप लेयर पे क्लिक करें और यहाँ 3 डॉट्स जो 3 लाइन्स है इसके ऊपर क्लिक करें और यहाँ रिलीज टू लेयर्स, ठीक है, इसके ऊपर आप क्लिक कर दें। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद में आपने कुछ नहीं करना, सिंपली आए यहाँ फाइल पे जाएं और फाइल को सेव कर दें। सेव करने के लिए आपको क्या है, डेस्कटॉप पे ही वही फोल्डर, फोल्डर नंबर 2 जो जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, इसके ऊपर ही हमने सेव किया था, लेकिन SVG file नहीं सेव करनी इसमें, आप इसमें करने अडोब इलस्ट्रेटर की फाइल को, तो इसको अडोब इलस्ट्रेटर की फाइल को सेव कर देंगे। ठीक है, हमारा काम यहाँ पर खत्म हो जाता है अडोब इलस्ट्रेटर का, इसके काम नहीं है। Then हम लोग ओपन करते हैं अपना आफ्टर इफेक्ट, जहाँ जाते हैं डेस्कटॉप पे, डेस्कटॉप पे फोल्डर नंबर 2 और यहाँ एक आप फाइल देख सकते हैं आउटपुट के नाम से AI की, ठीक है, अडोब इलस्ट्रेटर की। तो इसको मैं क्या करता हूँ, ओपन कर लेता हूँ। यहाँ से आपने कंपोजिशन में ओपन करना है और यहाँ आप देखेंगे कि ये सेम टू सेम फाइल मेरे पास यहाँ पर भी अवेलेबल है। ठीक है, यहाँ पर जैसे फाइल अवेलेबल है, अब ये ब्लैक नजर आ रही है, अगर मैं इसको ट्रांसलेट करके देखूं तो ये हार्ट की शेप में आपको यहाँ पर नजर आएगी। ठीक है, तो अब इस पे राइट क्लिक करें, बहुत ही सिंपल आया है, क्रिएट पे चले जाएं और यहाँ से ले चले जाएं create shape from vector layer. तो वेक्टर लेयर से जो है हम लोग इससे जो है शेप लेयर के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। तो हमने एक वेक्टर लेयर को क्या किया, शेप लेयर में कन्वर्ट कर दिया। जो नीचे वाली लेयर है आप इसको सिंपली डिलीट कर सकते हैं। चलिए अब ये इस लाइन को क्लिक कीजिए, ये हमारी जैसे नॉर्मल हम लोग शेप लेयर बनाते हैं वो शेप लेयर बन चुकी है। इसका कलर हम लोग चेंज करके रेड करते हैं और इसके पिक्सल जो है हम बढ़ाकर जो है 20 पिक्सल्स कर देते हैं। ठीक है, ये हो गया। चलिए अब इसको आप ट्रांसपेरेंट भी बंद कर दें, कोई दिक्कत नहीं। अब इसके बाद जो नीचे आते हैं, यहाँ ऐड में जाकर जो है मैंने आपको पहले भी वीडियो में बताया कि ये इनसाइड में नहीं है, ये क्या है, सेंटर के अंदर है, इसको इनसाइड के अंदर करना है। तो उसके लिए क्या करना, ऑफसेट पाथ को यूज करना पड़ेगा और इसको करना पड़ेगा जितना पिक्सल का हमारा बॉर्डर है जस्ट उसका हाफ हमें यहाँ करना पड़ेगा। तो -10 करते हैं तो ये इनसाइड में हो जाएगा। जैसे इनसाइड में होता है तो यहाँ पर क्या करते हैं, अब हम लोग इसको क्रिएट कर सकते हैं, एनिमेट कर सकते हैं। जैसे कि नॉर्मल हम लोग है कंट्रोल डी करके 3 कॉपीज की, 3 कॉपीज के बाद में ये जो सेंटर की कॉपी है, सेंटर की कॉपी को सिलेक्ट किया, कलर इसका ब्लैक कर दिया एंड इसको कर दिया हमने 15 पिक्सल्स का। ठीक है, और ऊपर वाली कॉपीज को जो है हम लोग सिंपली जो है यहाँ से लेते हैं व्हाइट एंड इसको हम लोग कर देते हैं 10 पिक्सल्स का। Okay done. इस टाइप से जो है हम लोग इसको एनिमेट कर सकते हैं। यहाँ ऊपर लेते हैं, ऊपर जाकर हम लोग इसको डैश के अंदर कन्वर्ट कर लेंगे लाइक this, और यहाँ से मैं इसको राउंड एंड राउंड एंड इसके ऊपर डबल क्लिक करके जो है डैश को 0, इसको इसकी पोजीशन जो है मैं 20 कर देता हूँ गैप को। ठीक है, लाइक this. Offset के ऊपर हमने ऑल्ट के साथ में की फ्रेम लगाना है, प्रेस करना है टाइम स्टार -100। ठीक है, तो सिंपली आपका जो है हार्ट का इस टाइप का एनिमेशंस बन गया है। ओके, चलिए इस एनिमेशन को रेडी करते हैं। और यहाँ से मैं क्या करता हूँ, आगे कलर कलेक्शंस वगैरह जो आपने करनी है वो कर सकते हैं, आप समझ सकते हैं वीडियोस बहुत लंबा हो जाएगा। वो ऑलरेडी मैंने पहले बताया हुआ है कि आपको कैसे उसको गोल्डन बना सकते हैं, मैं सिंपल आपको बता रहा हूँ। ओके, तो चलिए इसके बाद ऐड टू रेंडर में चले जाए। यहाँ पर जाने के बाद जो है मैं इसको सेव कर लेता हूँ क्यूब टाइप पे और इसको RGB plus alpha, then इसको ओके। और यहाँ से मैं जो है फोल्डर नंबर 2 के अंदर इसको सेव कर लेते हैं। ओके, एंड इसको रेंडर करते हैं सिंपली। तो ये फाइल जो है मेरी रेंडर हो चुकी है। होने के बाद मैं Resolume ओपन करता हूँ और Resolume ओपन करने के बाद जो मेरी है ये फाइल को मैं यहाँ ड्रॉप करता हूँ। इसके ऊपर की साइड में ड्रॉप कर लेते हैं, चाहे आप नीचे की तरफ रखें या ऊपर की तरफ करें, लाइक this. ये देखें मेरी जो फाइल है विजुअल्स के साथ में जो है इसकी मैं एक अच्छी सी आउटलाइन क्रिएट हो चुकी है। तो भाई इस टाइप से जो है आप क्रिएट कर पाते हैं, आप मास्किंग यूज कर सकते हैं, आप जो है अपना पॉलीगॉन टूल्स यूज कर सकते हैं और अपने जो है शो को जो है बहुत ही यूनिक बना सकते हैं। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को। तो मिलते हैं ऐसी कुछ नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए take care and bye bye.